नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Medical Guru यूट्यूब चैनल पर। आज हम C Furo CV Dry syrup के बारे में पूरी जानकारी लेने वाले हैं। C Furo CV Dry syrup का मुख्य उपयोग बच्चों में बैक्टीरियल इन्फेक्शन की समस्या दूर करने के लिए किया जाता है। आइए इस सिरप के बारे में अधिक विस्तार से जानते हैं। यह सिरप कैसे काम करता है, कहाँ इस्तेमाल होता है, इस सिरप के क्या बेनिफिट्स है, क्या साइड इफेक्ट्स है, इस सिरप से जुड़े सभी सवालों के जवाब आपको इस video में मिल जाएंगे, तो video को आखिर तक जरूर देखें। हेटेरो ड्रग्स लिमिटेड कंपनी का तीस एम एल का यह सिरप आपको एक सौ बयालीस रुपये में डॉक्टर के पर्चे पर किसी भी मेडिकल स्टोर्स पे आसानी से मिल जाएगा। बात करते हैं इस सिरप में मौजूद कंटेंट के बारे में। C Furo CV Dry syrup में Cefuroxime Axetil I P एक सौ पच्चीस एम जी और Clavulanic Acid इकतीस पॉइंट दो पाँच एम जी यह कंटेंट समाविष्ट है। इसमें मौजूद सेफ्यूरॉक्सिम यह एक एंटीबायोटिक दवा है। यह बैक्टीरिया की वृद्धि को रोकने के जरिए काम करती है और संक्रमण को फैलने से रोकती है। और Clavulanic Acid यह एक बीटा लैक्टामेज इनहिबिटर है जो रेजिस्टेंस को कम करता है और बैक्टीरिया के खिलाफ Cefuroxime Axetil की गतिविधि को बढ़ाता है। बात करते हैं इस सिरप के यूजेस की। डॉक्टर इसे किन किन समस्या में इस्तेमाल करते हैं। इसका उपयोग यूरिन इन्फेक्शन की समस्या दूर करने के लिए किया जाता है और साथ ही ब्रोंकाइटिस, बैक्टीरियल इन्फेक्शन की समस्या, इम्पेटिगो, टॉन्सिल्स, सूजाक और घाव की समस्या, यूरेथ्राइटिस, साइनोसाइटिस, स्किन इन्फेक्शन की समस्या और साथ ही गले में खराश आने की समस्या, मेनिंजाइटिस, सेप्टिक गठिया, हड्डी का संक्रमण, गले में इन्फेक्शन होने की समस्या, कान में इन्फेक्शन होने की समस्या और साथ ही सर्विसाइटिस की समस्या दूर करने के लिए भी डॉक्टर इस सिरप का इस्तेमाल करते हैं। बात करते हैं इस सिरप से होने वाले साइड इफेक्ट की। यदि आपके बच्चे को इस सिरप में मौजूद कंटेंट से एलर्जी है तो उसे साइड इफेक्ट हो सकते हैं। यदि बताए गए साइड इफेक्ट्स महसूस हो तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें। इस सिरप से आपके बच्चे को मिचली आना, एलर्जी, पेट दर्द होना, डायरिया और उल्टी यह साइड इफेक्ट हो सकते हैं। बात करते हैं यह सिरप इस्तेमाल करने से पहले हमें क्या क्या सावधानियां लेनी चाहिए। यदि आपके बच्चे को इस सिरप में मौजूद कंटेंट से एलर्जी है या फिर कोई साइड इफेक्ट्स महसूस होते हैं तो इस सिरप का इस्तेमाल ना करें। यदि आपके बच्चे को कोई और मेडिसिन दे रहे हो तो उसके बारे में डॉक्टर को जरूर इन्फॉर्म करें ताकि आपके बच्चे को ओवरडोज या फिर ड्रग इंटरेक्शन ना हो। यदि आपके बच्चे को लीवर या फिर किडनी से जुड़ी कोई भी समस्या हो तो इस सिरप का इस्तेमाल डॉक्टर के सलाह के अनुसार करें और साथ ही यह सिरप इस्तेमाल करने से पहले इसे अच्छे से हिलाएं, उसके बाद इस सिरप का इस्तेमाल करें। बात करते हैं इस सिरप के dose के बारे में। आप अपने बच्चे की समस्या और एज बताकर इस सिरप का dose आप अपने डॉक्टर या फिर फार्मासिस्ट से पूछ ले। याद रखें दोस्तों, हर रोगी और उनका मामला अलग हो सकता है, इसलिए रोगी की स्थिति, रोगी की आयु और अन्य कारणों के आधार पर इस सिरप का dose अलग हो सकता है, इसलिए इस सिरप का इस्तेमाल डॉक्टर के सलाह के अनुसार करें। एक से तीन साल के बच्चे को पाँच एम एल सुबह और पाँच एम एल रात को बच्चे के वजन के हिसाब से दे सकते हैं या फिर अपने डॉक्टर की सलाह के अनुसार भी इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, यदि आपको इस video से हेल्पफुल इन्फॉर्मेशन मिली हो तो video को लाइक करें और Medical Guru चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाएं ताकि आपको आगे आने वाले video की नोटिफिकेशन मिलती रहे। यह video देखने के लिए धन्यवाद।